जी हाँ साथियों, परीक्षा से पूर्व संध्या में हमें कुछ इम्पोर्टेंट रिवीजन कर लेना चाहिए। तो उसी कड़ी में आपके लिए रिवीजन के तौर पर एक थियोरेटिकल क्वेश्चन लाया हूँ। यह है कंपनी के समापन से रिलेटेड क्वेश्चन। कंपनी के समापन से रिलेटेड हो और थ्योरी के बेस पर आया हो तो आपको इस तरह से इसको लिखना है। सबसे पहले बात करते हैं कि कंपनी का समापन होता क्या है। तो Winding up of a company, it means company के समापन से आशय उसके कारोबार के बंद करने की प्रक्रिया से होता है। प्रोफेसर गावर के शब्दों में कहें तो कंपनी का समापन वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा कंपनी का कारोबार समाप्त किया जाता है तथा उसकी संपत्तियों को उसके लेनदारों तथा उसके सदस्यों में भुगतान हेतु प्रयोग किया जाता है। भैया, इस प्रक्रिया को करने के लिए कंपनी को एक निस्तारक की आवश्यकता पड़ती है जिसको कहते हैं लिक्विडेटर। लिक्विडेटर जो है आपका प्रशासक के रूप में नियुक्त किया जाता है। जैसे आप देखते हैं जब कोई सरकार का अंतिम समय होता है और सरकार जो है स्थगित कर दी जाती है तो उस समय सरकार के नए आने से पहले और स्थगन के बाद जो चार्ज होता है वहाँ के अधिकारी के पास होता है, या आप राष्ट्रपति शासन को तो जानते ही होंगे। तो ऐसे ही एक प्रशासक होता है, उसके अंडर में वो कंपनी रहती है और वहाँ पर उस कार्य, उसका जो कार्य होता है उस कंपनी की संपत्ति और उसके दायित्वों का पता लगाना होता है और उसको वो बहुत ही अच्छी तरह से करने के बाद जिस तरह से उनका पेमेंट करता है, यही कंपनी के समापन का एक अहम भाग बन जाता है। आपको बता दूँ, कंपनी का जो समापन होता है उसके जो प्रकार हो सकते हैं, तीन प्रकार के, तीन प्रकार से कंपनी का समापन किया जाता है। पहला है न्यायालय द्वारा अनिवार्य समापन, इसको इंग्लिश में कहें तो compulsory winding up by the court under section 433। ये कंपनी अधिनियम 2013 की धारा दो चार सौ तैंतीस में कंपनी के समापन के विषय में बतलाया गया है। इसमें न्यायालय द्वारा अनिवार्य समापन है। न्यायालय द्वारा किसी कंपनी का अनिवार्य जो समापन है वो निम्नलिखित परिस्थितियों में किया जा सकता है। पहला है विशेष प्रस्ताव के द्वारा। यदि कंपनी ने इस आशय का विशेष प्रस्ताव पारित कर लिया है कि कंपनी का समापन न्यायालय द्वारा किया जाएगा तो न्यायालय ऐसा आदेश देने के लिए बाध्य नहीं है। यदि न्यायालय के विचार में जमा समापन जनहित अथवा कंपनी के हित में नहीं है तो न्यायालय समापन का आदेश देने से इनकार भी कर सकता है। आपको बात समझ में आनी चाहिए कि भैया समापन ठीक है, अपनी जगह है, लेकिन समापन जनहित में नहीं होगा तो कोर्ट इसको मना कर सकता है। दूसरा तरीका है वैधानिक सभा बुलाने, यानी कि जो स्टैचुरी मीटिंग होती है उसमें जो है रजिस्ट्रार को वैधानिक रिपोर्ट भेजने में यदि चूक हो जाए तो।
यदि कंपनी ने रजिस्ट्रार को वैधानिक रिपोर्ट भेजने में या वैधानिक सभा बुलाने में चूक की है तो न्यायालय समापन का आदेश दे सकता है और इस आधार पर रजिस्ट्रार अथवा किसी अंशदायी जो कंट्रीब्यूटरी द्वारा याचिका प्रस्तुत की जा सकती है, जो कंपनी में अंशदायी है वो अपनी याचिका के द्वारा कंपनी का समापन करने में अपनी भूमिका निभा सकता है। And this is all about under section 439(7 of Company Act. याचिका सभा बुलाए जाने के अंतिम तिथि के 14 दिन के बाद प्रस्तुत की जानी चाहिए। साथियों, ज़्यादा डीप में न जाते हुए आपको समझनी है अच्छी अच्छी तरह से इन सभी चीज़ों को, ज़्यादा हम समय नहीं लेंगे। समामेलन के एक वर्ष के भीतर व्यवसाय प्रारंभ न करने या पूरे एक वर्ष व्यवसाय निलंबित रखने की स्थिति में भी क्या होगा भैया, समापन हो सकता है। यहाँ पर भी न्यायालय अपने विवेक का निर्णय जो है विवेक के आधार पर लेता है। यदि कंपनी अपने व्यवसाय को चालू न करने अथवा इसको निलंबित रखने के संबंध में एक उचित कारण रीज़न जो है डिस्क्लोज करती है तो उसका इरादा अगर कंपनी के प्रारंभ करने के बाद अगर ऐसा कोई उसका जो कारण रहा है जो कि वैध है तो उस कंडीशन में न्यायालय समापन का आदेश देने से इनकार कर सकता है। आइए जानते हैं अगला पॉइंट चार नंबर पर, सदस्य संख्या न्यूनतम से कम हो जाने पर। यदि सदस्यों की संख्या वैधानिक न्यूनतम संख्या से कम, जैसे कि सार्वजनिक कंपनी की दशा में सात से कम और निजी कंपनी की दशा में दो से कम हो जाती है, तो न्यायालय इस आधार पर समापन का आदेश दे सकता है। ठीक है साथियों, ऋणों के भुगतान में असमर्थता, अगर इनकैपेबिलिटीज ऑफ पेइंग डेब्ट, डेब्ट इक्विटी रेशो सही नहीं बैठ रहा है कंपनी का, कंपनी की स्थिति इतनी बेकार हो चुकी है कि कंपनी अपने ऋणों का भुगतान भी नहीं कर पा रही है, तो ऐसी स्थिति में उसके समापन का आदेश दिया जा सकता है। साथियों, न्याय संगत एवं सामयिक, यदि न्यायालय की राय में कंपनी का समापन न्याय संगत एवं सामयिक है तो कंपनी के समापन का आदेश दिया जा सकता है। आइए जानते हैं दूसरे नंबर के समापन की तरीके को। ये है स्वैच्छिक समापन, जिसे आप वॉलेंटर, वॉलेंटरी Winding up कहेंगे। जब किसी कंपनी का समापन न्यायालय के हस्तक्षेप के बगैर उसके लेनदारों या सदस्यों द्वारा किया जाता है तो उसे स्वैच्छिक समापन कहते हैं। इसमें कोर्ट का कोई हस्तक्षेप नहीं है, इसमें हम अपनी इच्छा से स्वयं जो है कंपनी का समापन कर रहे हैं। तो सम, स्वैच्छिक समापन के क्या आधार हैं, चलिए बात करते हैं। सबसे पहले इसे हम अंडर सेक्शन 484 में पढ़ेंगे स्वैच्छिक समापन को, और ये दो तरीके से हो सकता है। एक तो साधारण प्रस्ताव द्वारा सिंपल प्रपोजल के द्वारा क्या, यदि कंपनी के पार्षद अंतर नियम द्वारा निर्धारित कंपनी के कार्यकाल की अवधि समाप्त हो गई है अथवा वह घटना घटित हो गई है जिससे घटित होने पर अंतर नियमावली के अनुसार कंपनी का विघटन कर दिया जाए तो एक साधारण प्रस्ताव पारित करके कंपनी का समापन प्रारंभ किया जा सकता है। ये क्या होता है, जब कंपनी का पार्षद अंतर नियम और पार्षद सीमा नियम लागू किए जाते हैं, कंपनी बनाई जाती है तो उसमें कुछ घटनाएँ या फिर कुछ चीज़ें ऐसी लिखी जाती हैं जो भविष्य में उपयोग में लाई जाती है। सपोज कीजिए किसी कंपनी ने अपना दस साल कार्यकाल रखने का प्रस्ताव शुरू में लिखा है और अब कंपनी के दस साल पूरे हो गए हैं तो इससे हम स्वेच्छा से अपना कंपनी का समापन कर सकते हैं। विशेष प्रस्ताव द्वारा चलिए, कंपनी किसी भी समय बिना कोई कारण बताए एक विशेष प्रस्ताव पारित करके यह निश्चय कर सकती है उसका स्वैच्छिक समापन कर दिया जाए। स्वैच्छिक समापन हेतु पारित किए गए प्रस्ताव की तिथि से चौदह दिन के भीतर कंपनी को उस प्रस्ताव की सूचना सरकारी राजपत्र में और उस जिले में जिसमें कंपनी का पंजीकरण कार्यालय स्थित है, चलने वाले किसी समाचार पत्र में विज्ञापन द्वारा देनी चाहिए। ये आपने देखा भी होगा, कोई कंपनी बंद होती है तो उसका न्यूज़पेपर में आता है कि ये कंपनी जो है हमारे द्वारा बंद कर दी गई है, इसका व्यापार करना जो है बंद हो गया है। ऐसा इसलिए जिससे उसके देनदारों को अगर कोई देता है, उस पर कोई क्रेडिटर है जिसको उसकी सूचना न हो तो वो कहीं ना कहीं उससे रिलेटेड ऑब्जेक्शन कर सकता है। स्वैच्छिक समापन के अनुसार कितने तरीके हो सकते हैं स्वैच्छिक समापन के? तो ये दो तरीके हैं स्वैच्छिक समापन के भैया। पहला है सदस्यों द्वारा स्वैच्छिक समापन। जो सदस्य होते हैं वो होते हैं इसके शेयर होल्डर, और जो लेनदार द्वारा स्वैच्छिक समापन होता है वो क्रेडिटर्स के द्वारा वॉलेंटरी जो है Winding up होता है। सदस्यों द्वारा स्वैच्छिक समापन आप बात करते हैं बहुत जल्दी में कि यदि कंपनी ऋण शोधन क्षमता जो है अपने दायित्व का पूर्णतः भुगतान कर सकती है तो सदस्यों द्वारा स्वैच्छिक समापन संभव है। इस प्रकार के समापन के लिए संचालकों की बहुसंख्या अथवा रजिस्ट्रार के पास शोधन क्षमता की घोषणा भेजनी पड़ती है। कंपनी की शोधन क्षमता यानी कि जो सोलवेंसी कंडीशन है, उसकी सोलवेंसी पावर है, उसका समर्थन अंकेक्षक की रिपोर्ट द्वारा किया जाना चाहिए। देखिए, अगर आप ऐच्छिक समापन कर रहे हैं तो उसके लिए आपकी जो स्थिति है अच्छी होनी ज़रूरी है। अगर आपकी स्थिति अच्छी नहीं है तो आप समापन नहीं कर सकते हैं, क्योंकि आप एक तरह से भगोड़े और दूसरों का पैसा मारने के लिए ऐसा कर रहे होंगे। ठीक है साथियों, तो साथियों, असामान्य साधारण सभा में सदस्यों द्वारा पारित किए गए साधारण या विशेष प्रस्ताव यथास्थिति की एक प्रतिलिपि रजिस्ट्रार के पास दाखिल करनी पड़ती है। कंपनी के अंशधारियों की सभा में निस्तारक की नियुक्ति की जाती है। निस्तारक यानी कि लिक्विडेटर। निस्तारक की नियुक्ति के बाद संचालकों यानी जो डायरेक्टर होते हैं और जो मैनेजर होते हैं, उनके समस्त अधिकार जो है समाप्त हो जाते हैं। निस्तारक के पास सारी पावर रहती है। निस्तारक कंपनी के समापन की समस्त कार्रवाई करने के बाद कंपनी का अंतिम विवरण तैयार करता है, जिसे लिक्विडेटर्स फाइनल अकाउंट्स बनाने का जो नाम है इसका liquidator final statement of affair कहा जाता है और कंपनी की अंतिम साधारण सभा बुलाता है, जिसमें वह अंतिम विवरण प्रस्तुत करता है। इस सभा की तिथि से एक सप्ताह के अंदर निस्तारक हिसाब किताब की एक प्रति तथा अंतिम साधारण सभा का विवरण रजिस्ट्रार के पास भेज देता है कि भैया इस कंपनी की जो एसेट्स हैं, जो इसकी जो सॉल्वेंसी कंडीशन है, ये है कि इसके पास इतनी संपत्तियाँ हैं और इसके इतने दायित्व हैं, इनका पेमेंट ये कर पा रहा है या नहीं कर पा रहा है। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं लेनदारों द्वारा स्वैच्छिक समापन की, Voluntary winding up by creditors। तो यदि किसी स्वैच्छिक समापन में शोधन क्षमता की घोषणा नहीं की जाती है तो उसे लेनदारों द्वारा स्वैच्छिक समापन कहते हैं। ये अंडर सेक्शन 4885 में इसका जिक्र किया गया है। समापन का यह तरीका दिवालिया कंपनियों द्वारा अपनाया जाता है, क्योंकि भैया क्रेडिटर जो है, जो अपना पैसा लेने के लिए आए हैं, वो देख लेते हैं कि कंपनी की स्थिति अच्छी नहीं है और ऐसी स्थिति में भैया हमारा पैसा हमें चाहिए, क्योंकि ऐसा हो सकता है संभवतः कि आने वाले समय में कंपनी की स्थिति और ख़राब होगी और जो लेनदार होंगे उनका पैसा डूबने की संभावनाएँ बढ़ती चली जाएंगी, जिसके लिए वो कंपनी पर दबाव बनाते हैं और कंपनी पर इस तरीके से प्रेशराइज करते हैं कि कंपनी को अपना समापन करना पड़ जाए। ठीक है साथियों, अच्छी तरह से पढ़ते रहिए इसे और आगे हम बढ़ रहे हैं। तीसरा तरीका जानते हैं, न्यायालय के निरीक्षण में स्वैच्छिक समापन। तो voluntary winding up under supervision of the court, समापन की इस प्रणाली को पर्यवेक्षणाधीन समापन भी कहा जाता है। और जब किसी कंपनी का स्वैच्छिक समापन चल रहा होता है तो निस्तारक या कोई लेनदार या अंशदायी न्यायालय से निम्नलिखित समस्त अथवा किसी एक आधार पर यह आवेदन कर सकता है। पहला नंबर है क्या कि समापक कंपनी की संपत्तियों को एकत्रित करने में सतर्क नहीं है, यानी कि वो उसकी कंडीशन सही नहीं है, वो पैसा कलेक्ट करने में दिक्कत है, निस्तारक पक्षपाती है, या फिर समापन संबंधी प्रावधानों का भली भांति पालन नहीं किया जा रहा है। जैसे जो पूर्वाधिकार अंशधारी होते हैं, यानी जो पेमेंट करने का एक सिस्टम है, जो मैंने इससे पहले एक वीडियो बनाई है liquidators finance statement of affair की, जिसमें एक तरीका बताया गया है कि निस्तारक को किस रूप में किस तरह से पेमेंट करते चले जाना चाहिए। यदि उसका कहीं ना कहीं वहाँ पर हनन हो रहा होता है तो कोर्ट में जाया जा सकता है। ठीक है साथियों, आगे बढ़ रहे हैं। न्यायालय के निरीक्षण के समापन के संबंध में वैधानिक व्यवस्थाएँ क्या है? निरीक्षण के अधीन समापन के लिए न्यायालय को आवेदन पत्र देना है अंडर सेक्शन 523। न्यायालय द्वारा निस्तारक की निस्तारक की नियुक्ति की जाती है अंडर सेक्शन 524 वन। न्यायालय द्वारा निस्तारक को अलग करना और रिक्त स्थान की पूर्ति करना अंडर सेक्शन 524 टू। सरकारी निस्तारक की नियुक्ति की जाती है 524 थ्री। रजिस्ट्रार के आवेदन पर निस्तारक की नियुक्ति या हटाया जाता है अंडर सेक्शन 524 फोर। न्यायालय द्वारा नियुक्त निस्तारक के अधिकार और कर्तव्य अंडर सेक्शन 525। ठीक है साथियों, और इसके बाद है कंपनी की समाप्ति अंडर सेक्शन 526। जब न्यायालय के निस्तारक के अधीन कंपनी का समापन किया जाता है तो निस्तारक न्यायालय द्वारा लगाए गए प्रतिबंध के अधीन सब अधिकारों का प्रयोग बिना न्यायालय की स्वीकृति या हस्तक्षेप से उसी प्रकार करता है जैसे कि कंपनी का समापन पूर्ण रूप से ऐच्छिक होता है। तो ये था पूरा ओवरऑल कंपनी के समापन का सार। एक बार सुनकर जरूर जाएं, एग्जाम में आपको अग्रिम शुभकामनाएं। बने रहिए हमारे चैनल के साथ और देखते रहिएगा Commerce Ki Duniya.